हर्याना सरकार किसानों के लिए योजनाय चलाकर उन्हें आगे बढ़ाने का काम कर रही है आज का किसान सरकार के सहयोग और बागवानी विभाग की मदद से खुद को सफल किसान बना रहा है बागवानी विभाग से समय समय पर मिलने वाली जानकारी से किसानों को आधुने खेती करने में मदद मिलती है और वो कम लागत में ज़ादा मुनाफ़क कमा पाने में भी सक्षम हो रहा है ऐसी ही एक किसान है जिला अंबाला के किसान भुपेंद्र से जिनके लिए बागमानी विभाग का सहयोग वर्दान साबित हुआ है बुपेंद्र ने आज एक प्रगती शील किसान बनकर अपने उपर चड़े कर्ज को भी उता रहा है साथ ही वो बताते हैं कि आज उनके बैंक अकाउंट में जमा पूंजी भी रहती है आज वो ना केवल अच्छा जीवन बिता रहे हैं बलकि अपने बच्चों को भी पढ़ा लिखा रहे हैं किसान बुपेंद्र ये भी बताते हैं कि पहले वो पारंपरी खेती करते थे जिससे उन्हें ज़्यादा मुनाफ़ा नहीं मिलता था और बढ़ती कर्स ने उनकी आर्थिक स्थिती को भी कमजोर कर दिया था फिर उन्हें बागवानी विभाग से आधुनी खेती के बारे में पता चुला जिसके बाद उन्होंने रियायती किसानों को किनारे कर बागवानी का रुख किया किसान भुपेंडरु सिंग आज बागवानी फसले खास कर फल और सबसीयों की खेती करते हैं जिससे वो पहले के मुकाबले जादा मुनाफ़ा कमा पाते हैं और बड़ी बात तो यह है कि आज किसान भुपेंडरु सिंग अपने ऊपर चुड़े कर्स को भी उतार चुके हैं करके जब कोई रोजगार नहीं मिला परिवारी खेती थी हम उसमें लग गए परिवार आज 20 साल होगे लगबख खेती करते हैं हमें और पोर्टिकल्चर डिपार्टमेंट के उसमें संपर्क में आने से उन्होंने हमें मोटिवेट किया कैने लगी भी आप यहां पे सबजी उगाओ हमारे कैने से होटी कल्चर वालों ने हमेशा मेरा साथ दिया जैसे टनल का है मल्चिंग का है तारमास का है उन्होंने हर सुविधा हमें प्रोवाइड कराई है और आज इस बेस पे हम हो गई है कि जब भी हम कभी अपनी फसल का हाड़ती के बाज जाते दे उनके पास ही साफ करते दे हमेश और यह जो हमारे डिपार्टमेंट के जो हमारे लोग हैं जो ने ने साथ दिया तो मैं उनका धन्यवाद करता हूँ और होर किसान भाईयों से भी निवेदन करूंगा कि वो भी इस फिल्ड में आए प्रगती शील किसान वो बेंद्र सिंग का कहना है कि बागवानी विभा के संपर्क में आने के बाद ही उन्हें इस बात की जौनकारी मिली थी और आज वो अन्य किसानों को भी परंबरागत खेती गेहूं जीरी के अलावा बागवानी कर सबजियों और पलों की खेती करने क जब से हमने ये काम शुरू किया है तो बच्चे भी अच्छे पढ़ने लगे हैं और दस पैसे आने भी लगे हैं तो इसमें ज्यादा बेनिफिट है ना कि जो हमारा पुस्तानी काम था पहले जीरी गयों या गन्ना उसके अलावा इसमें बैस्त है मैं किसान भाईयों से न भी बहुत हैलफूल है तो कोजिस करिएगा एक अधा किल्ला आप लगा के देखे उसके बाद जैसे जैसे आपको ठीक लगेगा उससाब से आप अपने सीडी चड़ते जाहिए हर्यान सरकार के और से खेती के लिए मिलने वाली सबसीडी आज किसानों के लिए वर्दान साबित हो रही है सरकार का उतेश्य है कि किसानों को सबसीडी दे कर उन्हें आधुनी खेती के लिए प्रुचसाहिद किया जा सके प्रगतिशीन किसान भुपेंवर सिंग बताते हैं कि उन्हें सरकार की तरफ से मल्चिंग और तारबंदी जैसी कई चीजों पर सबसीजी मिली है बागवानी विभाग की तरफ से उनकी भरपूर मदद की जाती है साथ ही है समय समय पर उनकी पसलों की जाच होती है किसान भुपेन प्रमानते हैं कि अगर वो शुर्वात से ही बागवानी विभाग के साथ जुड़कर खेती के आधुनिक तरीके सीखते तो शायद उन्हें इतनी मुश्किलों का सामना नहीं करना पड़ता किसान बुपेंद्र मानते हैं कि बागवानी विभाग की तरफ से समय पर मेरी जानकारियां और उच्छे सिक्षा और ग्यार नहीं आजोने खुशहाल और काम्याब किसान बनाया है करकार की तरफ से सरह हमें मल्चिंग की सबसीड़ी मिलती है टनल की सबसीड़ी मिली है तारमास की सबसीड़ी मिली है यहां तक कि जो वाटर से लूबल यह जो खाद आता है उस पे भी सरकार गवर्मेंट हमें सबसीड़ी देती है यह टनल हमारी लगी होई है, यह लगा दिसंबर में लगा दिशारा है, इस पे भी हमारी सबसेड़ी हमारे पास आ गई है, तो इसके लिए तो गोर्मेंट का भी सुक्रिया है, हमारी दिक्कत ही ही है कि हम इन लोगों के साथ नहीं जुड़ पाई, अब हम जुड़े हैं, वो पोते देखते हैं, वे इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है, अगर उनके पास कोई सिल्यूशन नहीं होता, वो सार उपर बेजते हैं, उसकी फोटो करके, वट्सेफ करके, उनसे सारी के सारी गाइड़न्स लेके, तब इन बे दुवाई, सपरे या बगारा है, छड़काव करक पागवानी विभाग से जुड़े ये किसान आज कम लागत में अच्छा मुनाफ़ा कमा पाने में सक्षम हो रहे हैं, ये बताता है कि किस तरह से सरकार द्वारा किसानों के लिए चुलाई जा रही उचनाएं, अच्छे स्केल पर काम कर रही हैं, और इससे कितना फायदा इसके किसान को हो रहा है, सरकार की कोशिश है कि प्रदेश का हर किसान को शहार जीवन बिता सके और खेती कर अच्छा मुनाफ़ा कमा पाए, इसलिए तो सरकार कदम कदम पर किसानों की मदद को तयार है, किसानों के लिए परंपरागत खेती करना मुश्किल होता जा रहा है परंपरागत खेती में लागत जादा और मुनाफ़ा कम है इसके साथ ही रासायनी खाथ के समाथ से जमीन की उर्वारक शम्ता भी कम हो रही है इन किसानों की कहानी आज की समय में अन्य किसानों के लिए प्रेणना स्रोथ है जो किसान खेती से मुह मोड रहे हैं ताकि ऐसे किसान खेती का तरीका बदर कर प्रगती शीर किसान बन सकते हैं सोनी पत के किसान जितेंद रुभी इन में से एक हैं जितेंद राज फलों की खेती कर अच्छा मुनाफ़ा कमा रहे हैं वो बताते हैं कि उन्होंने तीन एकर में पपाया की खेती शुरू की थी इस औरान उनके फलों की बिक्री नाके बराबर होती थी जिससे उन्होंने भारी नुकसान भी उठाया लेकिन इसके बाद उन्होंने टमाटर और नंगने सबजियों की खेती शुरू की जिसमें उन्हें दीरे-दीरे मुनाफ़ा होने लगा मेरे नाम जितेंदर मोर है और मैं गाउन खानपुर्खुर्द गरेने वाड़ा हूँ सबसे पहले मैंने पपाया लगाया मैंने तीन एकड में और उसका बीज में लेकाया देरा दून से चड़ा सीड़ फारम से जिनको राष्ट्रपती अवार्ड मिला था हर पेड़ पर क्युंटल से ज्यादा लगया और अजार क्युंटल से ज्यादा एक एकड़ की प्रोडेक्शन थी लेकिन जब वो पैदा होई तो मेरा लेने वाला को एक रुबे किलो में भी नहीं था और उसके बड़ा भारी नुक्सान होया उसके बाद मैंने ट्रमाटर लगा और ट्रमाटर उन दिनों में नाइटी सेवन में मेरा एक लाक रुवे से उपर गए के कड़ में गया बड़ा अच्छा लगया उसके बाद मैं कहलिंग पॉंग गया कहलिंग पॉंग से फोलों गा जो इंगलिस कट फलावर उनका बेज लेक आया जब मेरा मंडी में जाना स्टार्ट वाया दिली मंडी म बेच नहीं सकता उसको बेचने की समझ चाती है फिर मैं यह इसार सफेदा लगाया डेड़ एकर जमीन में दो एकर में जीनाइन केड़ा लगाया तीन एकर में मैंने यह सब्जी बाड़ा केड़ा लगाया जीतीन पर बताते हैं कि हर्याना सरकार की तरफ से उन्हें सब्सीडी मिली साथ ही बागवानी विभाग की तरफ से उन्हें खेतों में ड्रिप सिस्टम लगाने में भी मदद मिली जिससे उनके खेती करने के तरीके में बड़ा बतना वाया आज किसान जतीन प्र अच्छा मुनाफ़क कमा पाने में सक्षम है और इसके लिए वो सरकार का धन्यवाद करते हैं कि अमरूद में मेरे को सबसीडी दी गवर्मेंट ने एक सबसीडी पर छोटा ट्रेक्टर दिया और टिकल जरी डिबार्टमेंट ने डिप सिस्टम लगवाया मेरे यहां केला मेरा पांच एकड़ पे है अमरूद मेरा दो एकड़ पे है अक्तीन लाग रुबे एकड़ साला ना गया मेरे जो निस्टावान करमचारी हैं जिन लोगोंने मेरी मदद की है मेरे खेट पर भी आये हैं यहां के उन्हेंने डिमार के सिन भी करवाई है कोई समस्याति उसके लिए प्रदेश के यह प्रगतिश उन किसान आजन्न किसानों के लिए प्रेणा स्रोथ बन कर सामने आ रहे हैं और यह सब हर्यान सरकार के प्रयास उसे ही संभव हो सता है किसान बताते हैं कि बागवानी विभाग से मिली मदद और जानकारी नहीं आज उनके खेती करने के ठंग में जो बतनाब किया है साथी किसानों के बागवानी विभाग से मिनी प्राक्रिटी खेटी की ज्वानकारी से ही वो आज कम लागत में अच्छा मुनाफ़ा कमा पा रहे हैं